हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम MA History MHI 08 का लेसन सिक्स पढ़ने वाले हैं, जिसके अंदर हम बात करेंगे भ्रमणकारी खानाबदोश पशुचारण समाज के बारे में। इस लेसन के अंदर में जो क्वेश्चन बनकर आता है कि भ्रमणकारी खानाबदोश समाज है किस प्रकार का, इनका विकास किस प्रकार से हुई और विकास की प्रक्रिया किस प्रकार का था, इसके बारे में रिलेटेड क्वेश्चन बनकर आता है इस लेसन के अंदर में। लेसन इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में क्वेश्चन भी पुटअप किया जाता है, तो चलिए इस लेसन को स्टार्ट करते हैं और डिटेल में कवर करते हैं। सबसे पहले मैं बात करूं कि आरंभिक काल में जो मानव समुदाय का स्वरूप है, प्रत्यक्ष रूप से भ्रमणकारी के रूप में विकास हुआ इसका। भ्रमणकारी मतलब होता है क्या, तो भ्रमणकारी एक खानाबदोश कह लो, बात बराबर ही है। मतलब एक तरह से घूमतू प्रजाति के तौर पे जो एक जगह से दूसरी जगह घूमते रहते थे। अब एक जगह से दूसरी जगह घूमता क्यों था, इसके बारे में थोड़ा सा हम डिस्कस करें तो जब आप आरंभिक काल को स्टडी करते हो, जहाँ पे जो आरंभिक मानव थे, स्टार्टिंग के अंदर में जो मानव आए, वो अपने जीवन व्यापन के लिए शिकार और संग्रहण जैसी चीज़ों पे डिपेंड थे, निर्भर थे। इसका मेन रीज़न क्या था कि उनके पास में मॉल, मैगी और ये शॉपिंग कॉम्प्लेक्स जैसे ऑप्शन नहीं थे, रेडी टू ईट वाले फूड अवेलेबल नहीं थे कि मोमोज चाउमीन मिल रहा है उसको बना के खा लो, ऐसा था नहीं। तो वो क्या करते थे, शिकार और संग्रहण पे डिपेंड होते थे। और एक ही मान लो ये जगह है, प्लेस है, और इसके ऊपर में जो भी, इसके अंदर में जो भी खाना है ना, जो भी शिकार है, जो भी संग्रहण का, जो भी कंदमूल के फल है, वो एक लिमिटेड मात्रा में उपलब्ध है। एक मौसम वाइज भी उपलब्ध है, किस मौसम में इतना ही फल होता है, यहाँ पे इतना ही चीज़ें मिलने वाली हैं, ये चीज़ें भी होती थी। तो जैसे ही यहाँ पे टाइम अप हुआ कि यहाँ पे चीज़ें खत्म हो गई, तो मनुष्य जो था, मानव था, आरंभिक मानव, वो एक जगह से दूसरी जगह विस्थापित होने लगा। और इसी विस्थापित होने की प्रक्रिया के अंदर में उन्होंने क्या किया, पशुओं को भी पाला और पशुओं के साथ में विस्थापित होना स्टार्ट किया। और इसी प्रक्रिया को यहाँ पे हम खानाबदोश या फिर भ्रमणकारी समुदाय के तौर पे डिस्क्राइब करते हैं। ठीक है, समझ में आता है। और इस पूरी जो अवस्था है ना, इसको हम पशुचारी समाज के तौर पे दिखाते हैं कि किस तरह से पशुचारण समाज का विकास हुआ। अब देखो, कोई भी चीज़ ना ऐसा नहीं था कि आप जब स्टडी करते हो आरंभिक काल को, तो ऐसा नहीं है कि एक दिन के अंदर में हो गया या रातों रात हो गया कि रातों रात उन्होंने पशु को सिलेक्ट कर लिया, चल भैया यहाँ पे खाना खत्म हो गया, चल बनाना शुरू करते हैं और अगली जगह चलते हैं, ऐसा नहीं था। उसके लिए एक अच्छा खासा टाइम पीरियड लगा, हजारों साल का डिफरेंस रहा, उसके बाद जाकर यहाँ पे परिवर्तन हमें देखने के लिए मिलता है। तो सबसे पहले जो जानवर इन्होंने पालतू बनाए, तो कुत्ते और सूअर के प्रमाण मिलते हैं। और इनको बनाने का पर्पज़ ये था कि इनके ऊपर ज़्यादा रख रखाव का खर्चा नहीं लगता था। ठीक है, ये जो भी बचे खुचे होते थे ना, जो ह्यूमन का वेस्ट होता था, बचा खुचा जो भी होता था खाना पीना, उसको खाकर ये रह जाते थे। ठीक है, दूसरी चीज़ क्या होता था, कुत्ते का खान एक प्लस पॉइंट क्या था कि ये इनके रखवाली का भी काम करता था, भोजन ढूंढने में भी आसानी होती थी इनको। तो इस तरह से चीज़ें भी कार्य होता था। इसके कारण से इन्होंने कुत्ते को सबसे पहले पालतू बनाया और आगे चल के इन्होंने भेड़ बकरी जैसे जानवरों को पालतू बनाया, जिसका मेन पर्पस क्या होता था कि जब एक जगह से दूसरी जगह विस्थापित हो रहे ना, तो इस विस्थापित होने की प्रक्रिया के अंदर में अगर उन्हें रास्ते में कहीं भोजन की जरूरत है तो उसको यूज़ कर सके भोजन के तौर पे। और उनके लिए भी ना जो आसपास की जो चीज़ें होती थी, घास फूस होता था, उससे वो अपना जीवन व्यापन कर सकते थे। जो भी वो जानवर थे, भेड़ बकरी की अगर हम बात करें तो उनके लिए कोई अलग से रख रखाव की जरूरत नहीं पड़ती थी कि अलग से इसका एक मैनेजमेंट करना है। तो वो उसके कारण से उनको यहाँ पे सबसे पहले पालतू बनाना स्टार्ट करते हैं।
आप सामान्यतः सामान्यतः बात करोगे तो भ्रमणकारी जो पशुचारिता कहा गया कि जो पूरा एक जगह से दूसरी जगह जो घूमते थे ना पशुओं के साथ में, तो उसी को भ्रमणकारी पशुचारिता कहा गया। भ्रमणकारी मतलब एक जगह से दूसरी जगह घूमने वाले तो पशुचारिता। इसी को अगर यहाँ पे आ जाए ना खानाबदोश पशुपालन किसे कहते हैं, तो सेम यहाँ पे चीजें बात करें खानाबदोश पशुपालन समाज के बारे में, तो सेम चीज यहाँ पे हम डिस्कस करें, बस यहाँ पे नाम चेंज करके भ्रमणकारी कर दिया तो थोड़ा सा अजीब लग रहा होता है। यहाँ पे उदय के बारे में बात करूँ कि इसका उदय कैसे हुआ, तो जो अन्य प्राचीन मानव समाज की संरचना की अवस्था है उसके बारे में बहुत कम जानकारी मिलती है। और जो भी हम बात करें ना, एक मतलब अनुमान के आधार पर कि ये चीज़ ऐसी है तो इस तरह से ऐसा रहा होगा, तो उसके आधार पर बोल रहे हैं। इसके बारे में जो जानकारी के स्रोत है वो बहुत कम मात्रा में उपलब्ध हैं। जानकारी के स्रोत नाम मात्र के ही हमें मिल देखने के लिए मिलते हैं। भ्रमणकारी जो ग्राम्यता की अगर हम बात करें तो पुनर् संरचना के लिए मानव विज्ञान तथा पूरा पूरा जो वेश है उसके ऊपर में निर्भरता है। जो भी जैसे अब इसके बारे में हमें जानकारी कैसे मिल रही है तो मानव विज्ञान के आधार पर कि मानव का स्ट्रक्चर किस प्रकार से रहा होगा, उसका विकास करने की स्ट्रेटजी किस प्रकार की रही होगी, किस प्रकार से ह्यूमन ग्रो करता है उसके बेसिस पे हम बात करते हैं। और पूरा जो अवशेष है ना, किस प्रकार से जो भी अवशेष मिले, पुरातात्विक अवशेष मिले हैं, उसके आधार पर हम इसके बारे में डिस्कस करते हैं कि इस तरीके से इनका विकास हुआ होगा। प्राचीन मानवीय समाज के अंदर में अगर आप बात करोगे तो जानवरों का जो शिकार था खाद्य आपूर्ति के लिए किया जाता था, ठीक है। ऐसा नहीं था शौक के लिए। आज के समय में अगर राजा महाराजा जो थे अभी कुछ समय पहले तक का, अब राजा महाराजा जो शिकार किया करते थे वो शौक के लिए करते थे। तो यहाँ पे जो प्राचीन मानवीय समाज था वो जानवरों का शिकार किसके लिए करता था, वो खाद्य आपूर्ति के लिए करता था। क्योंकि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि जो जीवन व्यापन का मेन आधार मैगी और मॉल जैसे ऑप्शन नहीं थे, रेडी टू ईट वाले फूड अवेलेबल नहीं थे, तो वहाँ पे जो जीवन व्यापन का आधार था शिकार और संग्रहण पर ही निर्भर था। शिकार में क्या होता था, छोटे छोटे जानवरों का स्टार्टिंग में शिकार करते थे, पाषाण के औजार बना रखे थे। पाषाण का औजार क्या होता था, बड़े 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 पत्थरों के औजार थे। बड़े पत्थरों के औजार से बड़े जानवरों का शिकार करना पॉसिबल नहीं होता था, वो उतने धारदार नहीं थे, उतने कामयाब नहीं थे, तो उसके कारण से छोटे जानवरों का शिकार कर, किया करते थे। जो घर की औरतें होती थी वो कंदमूल के फल इकट्ठा करके लाती थी, जिसके बेसिस पर उनका जीवन व्यापन चलता था, ठीक है। तो इस तरीके से जीवन व्यापन होता था। और समय के साथ में इसमें भी परिवर्तन देखा गया, धीरे धीरे औजार इनके अपडेट होते चले गए, नए जानवरों का शिकार करना सीखा, और जो भी संग्रहण की चीजें थी, चाहे मछली पकड़न हो गया, जो बाकी चीजें हो गया, रसद हो गया, तो अलग अलग तरीके से इसके अंदर में परिवर्तन हमें देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है। प्राचीन पशुपालन के संबंध में अगर आप बात करोगे तो पूरा अवशेष के प्रमाण हमें मिलते हैं, ठीक है, कि किस तरीके से, और आ, मतलब ये भी ना दुर्लभ प्रमाण है, इतना ज्यादा नहीं है कि एकदम फुल प्रूफ होता है कि हाँ इस तरीके से पशुपालन किया जाता हुआ, तो ये चीजें नहीं है, मतलब एकदम दुर्लभ प्रमाण यहाँ पे हमें देखने के लिए मिलते हैं पशुपालन के संबंध में कि पशुपालन किस प्रकार से किया जाता था। अब देखो, मैंने पीछे इससे रिलेटेड ना जो भी आपके Ma History के अंदर में वीडियोस हैं, चैप्टर्स हैं, उसके अंदर मैंने कई बार पशुपालन समाज के बारे में बताया है। mhi 01 के अंदर में भी है, mhi 010 के अंदर में भी आपको मैंने इसके बारे में डिटेल में पढ़ाया है। अब यहाँ पे ये चीज़ समझने वाली बात है, और स्टार्टिंग में ही मैंने बोला कि जो भी परिवर्तन होता है ना इसके समाज के अंदर में, वो एक बार में नहीं होता, उसके लिए एक अच्छा खासा लंबा टाइम पीरियड लगता है। किस तरीके से, अब मान के चलो मानव का उद्भव हुआ, मानव का उद्भव होने के बाद उन्होंने सबसे पहले तो शिकार करना सीखा, औजार बनाया, किस तरीके से औजार बनाकर उन्होंने जानवर को मारा, फिर खाया। संग्रहण करने पे विकास हुआ होगा धीरे धीरे समय के साथ में, 200 साल 400 साल, पता नहीं कितना समय लगा होगा कि वो संग्रहण की ओर मूव हुए होंगे। फिर जब वो खाना खत्म हुआ होगा और एक जगह से दूसरी जगह जब विस्थापित हो रहे होंगे ना, तो इस प्रक्रिया के अंदर में भी बहुत बड़ा समय लगा होगा। और ऐसा नहीं था कि एक जगह से बस दूसरी जगह उठ के चले गए, उसके लिए वो किस तरीके से जा सकते हैं, क्या चीज़ की जरूरत पड़ेगी, किस जानवर को अपने साथ में रखें, कौन से जानवर को पालतू बनाए। मान लो शेर को लेके जा रहे हैं कि शेर को लेके चलते हैं, शेर उन्हीं को खा जाए रास्ते में, तो उस तरीके से जो जानवरों को सिलेक्ट करना, चीज़ों को किस तरीके से विकास हुआ। और भेड़ बकरी भी चीज़ें रख रहे थे अपने साथ में, तो वो उनके बारे में उनको पता होना चाहिए कि हम भैया ये दूध देती है, ठीक है, इसको हम मार के खा सकते हैं, ये खाने लायक है। तो इस तरीके की चीज़ें यहाँ पे देखी गई। इसके बाद यहाँ पे पालतू बनाएगा, तो एक लंबा समय हमें एक लंबा अंतराल देखने के लिए मिलता है। और धीरे धीरे जैसे ये जो समाज था ना, वो खानाबदोश के तौर पे रहा पहले कि एक जगह से दूसरी जगह सिर्फ घूमता था, फिर उन्होंने पशुओं को अपने साथ में ऐड किया, तो एक पशुपालक खानाबदोश के तौर पे हो गया कि पशुओं को भी पाल रहे हैं और एक जगह से दूसरी जगह घूम रहे हैं। फिर इनमें से कुछ समुदाय था ना कि वो सिर्फ पशुपालक समाज के तौर पर स्थापित हुए, जो एक जगह रुक कर सिर्फ पशुओं को पालने लगे, ठीक है। और एक समुदाय यहाँ पे दो पार्ट में बट गया, एक पशुपालक के तौर पे रह गया और एक खानाबदोश के तौर पे रह गया। खानाबदोश वाला क्या करता था, उसका काम सिर्फ घूमने का काम होता था कि घूमना है, और दूसरे वाले का काम क्या होता था कि भाई पशुओं को पालना है। इस तरीके से चीजें चलने लगी। उसके बाद जो यहाँ पे जो पशुपालन वाला था ना, उसमें से एक समुदाय निकल के चला जाता है कृषक के तौर पे कि भैया मुझे कृषि करना है, और दूसरा वाला पशुपालक के तौर पर रह जाता है। तो इस तरीके से समाज का विकास होता है और एक लंबा समय अंतराल के बाद हमें विकास देखने के लिए मिलता है, ठीक है। तो इसी के कारण से हम यहाँ पे ये भी कहते हैं कि पशुपालन समाज के संबंध में या बाकी चीजों के संबंध में जानकारी के जो स्रोत हैं वो बहुत कम मात्रा में उपलब्ध है, दुर्लभ मात्रा में उपलब्ध है। इसका एक रीजन ये भी है कि मैंने पीछे वीडियोस में बता रखा था कि जैसे आप हिस्ट्री को जब पढ़ते हो तो हिस्ट्री में सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज क्या होता है कि हमें स्रोत के बारे में जानकारी रखना, कि किसी भी चीज को हम स्टडी कर रहे हैं तो इसका स्रोत क्या है। तो जो भी हम स्टडी कर रहे हैं ना, इसका जो भी स्रोत है वो सिर्फ पुरातात्विक स्रोत है। अब पुरातात्विक स्रोत के अंदर में ना ज्यादातर टाइम क्या होता है, हम अनुमान लगाते हैं कि ये चीज ऐसा है तो इसका ऐसा रहा होगा, क्या पता वो अनुमान गलत भी हो सकता है, पर नंबर ऑफ टाइम हम अनुमान लगाकर चलते हैं। और जैसे दस जो इतिहासकार है वो स्टडी कर रहे हैं, दस इतिहासकार ने सबने अपना अपना अनुमान लगाया, दस में से अगर सबका जितने ज्यादा लोगों का अनुमान सही बैठा है कि हाँ मेरा भी यही मानना है, मेरा भी यही मानना है, तो फिर उसी को लेके चलते हैं कि हाँ ये चीज़ है, यही सही होगा, ऐसा ही माना जा सकता है, ऐसा हो सकता है, इस तरह से हम लेकर उसको एक्सप्लेन करते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ समझ में आता है। और इनके अगर हम इस जिस हिस्ट्री की बात कर रहे हैं जहाँ पे हम आरंभिक मानव, इसके पशुपालन समाज, खानाबदोश के बारे में बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे कोई भी लिखित में कोई चीज़ें दस्तावेज उपलब्ध नहीं है कि रिटर्न में कोई स्रोत है, रिटर्न के आधार पर वो बता रहे हैं, रिटर्न के आधार पर हम कर रहे हैं। तो रिटर्न में उपलब्ध नहीं होने के कारण से भी हम यहाँ पे पुरातात्विक अवशेषों के ऊपर में डिपेंड होते हैं। आगे मैं बात करूँ तो पालतू जानवरों तथा जंगली जानवरों की जो अस्थियाँ होती थी साफ साफ अंदर करवाना कठिन है। अब यहाँ पे एक चीज़ ये भी है, जैसे मान लो उधर खुदाई उदाई के अंदर में अस्थियाँ मिली, जानवरों की हड्डियाँ मिली, अब ये भी कह पाना कि भैया ये तो पालतू जानवर की हड्डी है, ये तो जंगली जानवर की हड्डी है, इसमें भी अंतर कर पाना कठिन है। पर फिर भी उसके आधार पर एक अंदाज़ा लगाया गया कि अगर इस तरह के जानवर का मिल रहा है तो शायद ये जानवर पालतू बनाए गए होंगे, ये वाले जानवर पालतू नहीं बनाए गए होंगे। जैसे अब शेर का मिल रहा है, भालू का मिल रहा है, तो उसको तो पालतू नहीं बनाया गया होगा ना, तो इस तरीके से उसको डिफाइन किया गया, अलग अलग तरीके से यहाँ पे एक्सप्लेन किया गया। भोजन के रूप में किस प्रकार से पशुओं को शिकार किया जाता था इसके बारे में स्पष्ट जानकारी नहीं है कि किस तरीके से शिकार करते थे, किस तरह से यूज करते थे। ठीक है, पशुओं को पालतू बनाने के संबंध में अगर आप बात करें तो प्राचीन प्रमाण कुत्ते के रूप में मिलता है कि सबसे पहले कुत्तों को यहाँ पे पालतू बनाया गया होगा। इसके लिए भोजन, मतलब इसके लिए भोजन पालतू बनाना, मतलब भोजन के लिए इसको पालतू नहीं बनाया होगा कि इसको भोजन के लिए खाना है, मेन पर्पज इसका कुछ और रहा होगा, ये भी चीज़ यहाँ पे देखा जाता है। ठीक है, आगे मैं बात करूँ जो पशुपालन पशुचारण समाज है उसका उदय निश्चित तथा प्रत्यक्ष प्रमाण उपलब्ध नहीं है कि किस तरह से इसका उदय हुआ, किस तरह से इसका विकास हुआ, इसके बारे में कोई भी प्रत्यक्ष प्रमाण हमें देखने के लिए नहीं मिलता है। यहाँ उस अवस्था की एक वैचारिक कल्पना की संरचना कर सकते हैं कि किस तरह से इसका उदय हुआ, इसकी कल्पना हम यहाँ पे कर सकते हैं। आरंभ से ही जो आखेटन समुदाय ने कुछ बड़े पशुओं को अपने भोजन आपूर्ति का केंद्र बनाया कि किस तरीके से पशुओं का आपूर्ति हो सकता है, क्या चीज़ कैसे है, इसके बारे में लेकर यहाँ पे उन्होंने बोला। इस प्रक्रिया में भेड़ों तथा बकरियों का शिकार अधिक संख्या में हुआ। किस तरीके से भेड़ बकरी जो थे भोजन के रूप में भी इसका उपयोग किया गया, पशुओं को पालतू बनाने के लिए भी किया गया। तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा अधिक संख्या में इसके शिकार हमें देखने के लिए मिले और जो प्रमाण भी मिले ना, जो हड्डियों के प्रमाण मिले, तो उसमें सबसे ज़्यादा भेड़ और बकरियों के ही हमें जो अस्थियाँ हड्डियाँ मिली उसके प्रमाण यहाँ पे देखने के लिए मिलते हैं। इस क्रिया में जो छोटे बच्चे थे वो मादाओं को छोड़ दिया जाता था। जैसे भेड़ बकरी के जो छोटे बच्चे हुआ करते थे, मादा होती थी, जो फीमेल भेड़ बकरी हुआ करती थी, उनको छोड़ दिया जाता था। इसका रीज़न क्या होता था कि जिससे उनका जो प्रजनन व्यवस्था है ना वो ऐसा ना हो कि खत्म हो जाए, आप सबको मार के खा जाओगे तो फिर आगे बढ़ेगा कैसे प्रक्रिया। तो इसके बारे में भी उनको सबसे पहले तो जानकारी होना चाहिए कि भैया ये इसी तरीके से ये फीमेल वाला ही बच्चा देता है, मेल वाला बच्चा नहीं देता। ठीक है, मेल वाले को खा सकते हैं, फीमेल वाले को रखना है बचाकर। तो इस तरीके से उनको पहले सबसे पहले जानकारी होना चाहिए, उसके कारण से ये चीज़ें छोड़ी गई होंगी, कितना समय लगा होगा उनको इसके बारे में जानने में। ठीक है, तो ये चीज़ें भी यहाँ पर रही होंगी, जिससे भोजन का जो आपूर्ति का स्रोत है खत्म ना हो जाए, जिसके कारण से मेल जो होते थे उनको खाया जाता था, फीमेल को छोड़ दिया जाता था, बच्चों को छोड़ दिया जाता था। संभवतः इस प्रक्रिया के अंदर में एक दूसरे पे निर्भरता की जो भावना होती थी ना वो बढ़ता चला जाता। निर्भरता मतलब क्या कि हम उसको मार के खा रहे हैं, वो हमारे ऊपर डिपेंड है, हम उसके बच्चों को पालेंगे, भैया तू आ खाते हैं तुझे, तेरे भी बच्चों को हम पालेंगे। तो इस तरह से निर्भरता का सिद्धांत में हमें देखने के लिए मिल जाता है।
इस तरह से पशु को बंदी बनाकर उनका चारा नियंत्रित किया जाता था, किस तरीके से उसको खिलाना है, कब खिलाना है, तो नियंत्रण के अंदर में उनको रखने का कोशिश किया जाता था। प्रजनन एवं वंश में सुधार हेतु क्रियाओं के लिए मानव को लाभकारी पशुपालन के प्रेरित किया गया, ठीक है। और यहाँ से वो प्रेरित हुआ होगा कि किस तरीके से हम इसको प्रजनन करवा सकते हैं, किस तरह से इसका ग्रो कर सकते हैं, इसको लेकर यहाँ पे मोटिवेट मोटिवेशन रहा होगा लोगों के अंदर में। यहाँ पे मैं वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले एक आप सभी व्यूअर्स से एक रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल The E Nub को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लें। तो हमारा The E Nub का परिवार है साठ हज़ार के सब्सक्राइबर में पहुँच चुका है और हम चाहते हैं इसको कि एक लाख तक पहुँचे। तो जो हमारा गोल है उसके लिए आप सब हेल्प कीजिए हमारी, जिससे हम जल्दी जल्दी आगे बढ़ सकें। और हमारी वीडियो अगर आपको वैल्यूबल लग रही है कि अच्छी है, चीज़ें हैं, तो उसके हिसाब से आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, ठीक है, जिसके बेसिस पे हम इसको जल्दी से और इस गोल को हम पूरा कर सकें। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं वीडियो को आगे बढ़ाता हूँ और आगे समझते हैं। और अगर Ma History का अगर आपको नोट्स चाहिए तो डायरेक्टली आप गूगल ब्लॉगर पे या फिर क्वेरा से जाके ले सकते हैं। डिस्क्रिप्शन के अंदर में आपको गूगल ब्लॉगर का लिंक मिल जाएगा। चलिए आगे हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसके अलावा जो तत्कालीन बड़े उपलब्ध थे, जो बड़े बड़े चारगाह थे और पशुचारण समाज था, उसका उदय एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है कि किस तरीके से बड़े बड़े चारगाह, बड़े पशुचारण समाज का उदय हुआ। अब ये धीरे धीरे ना, ये जो ग्रो सिस्टम है ना, पूरा जो मानव का विकास हुआ, एक बार में नहीं हुआ, धीरे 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 करके एक लंबा प्रोसेस के साथ में विकास होता चला गया। पहले उन्होंने जानवरों को सिलेक्ट किया, कुत्तों को यहाँ पे लिया, कुत्तों के हिसाब से आगे बढ़ा, फिर उन्होंने भेड़ बकरी को पाला, भेड़ बकरी के साथ में आगे बढ़े, तो धीरे धीरे ये समाज ना विकास होता चला गया, ठीक है। किस तरीके से भेड़ बकरी को पाला, फिर कुछ समाज यहाँ पे बढ़ता चला गया, एक खाना बदोश के तौर पे चला गया, एक पशुपालक के तौर पे चला गया, एक खाना बदोश पशुपालक के तौर पे रह गया। तो किस तरीके से समाज के अंदर में विभाजन हुआ, समाज किस प्रकार से विकास हुआ, ये सारा कुछ यहाँ पे हम डिफाइन करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखोगे तो बड़े बड़े जो चारगाह थे ना, बड़े बड़े ऐसे पशुचारण समाज का उदय देखा गया, जहाँ पे जानवरों की संख्या बड़ी मात्रा में उपलब्ध थी, जहाँ पे फीमेल्स को रखा जाता था, मेल्स को रखा जाता था, भोजन के रूप में भी उपयोग किया जाता था। इवन आगे आप इसको स्टडी करोगे तो एज अ व्यापार के तौर पे भी इसका उपयोग किया जाने लगा। पशुचारण प्रजातियों में के अनेक पशु जो पशुधन थे, उत्पत्ति स्थल के दक्षिण एशिया के अंदर में देखने के लिए मिल जाता है। अगर आप पशुचारण प्रजातियों के बारे में बात करोगे तो अनेक पशुधन, ऐसे पशुधन के हमें प्रमाण मिलते हैं जिसका उत्पत्ति स्थल का प्रमाण मिलता है, जो दक्षिण एशिया के अंदर में स्थापित थे, जहां अनेक प्रजातियां थी। हॉरर जैसे आप देखो, हॉर्स की देखो, कैटल की बात करो, भैंस, ऊंट, भेड़, बकरियां की बात करो तो इनकी प्रजातियां यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाती हैं। इन पशुओं का जो मांस था, खाल तथा अस्थियां आदि के लिए शिकार किया जाता था। जो भी इन पशुओं को मारा जाता था, मेन इनका पर्पस क्या होता था, पशुओं के मांस के लिए, खाल के लिए, अस्थियों के लिए, इनके लिए शिकार यहाँ पे किया जाता रहा होगा, ये चीज़ें यहाँ पे कहा जाता है। इससे ज़्यादातर जो पशु होते थे खुले या मैदानी वाले क्षेत्र में ही रहना पसंद करते थे। और यहाँ पे एक चीज़ ये भी देखोगे ना, जैसे ये पशुपालन समाज का विकास होता है तो समय के साथ में कृषक की ओर आकर्षित होने लगे, कृषि की व्यवस्था की ओर जाने लगे।
कृषि व्यवस्था के स्टार्टिंग के साथ में क्या हुआ, जंगलों पे जोर पड़ता है, जंगलों की कटाई स्टार्ट होता है और वहां से अभी तक वो प्रक्रिया चलता ही हुआ आ रहा है, ठीक है। वहां पे कोई परिवर्तन नहीं होता कि ये चीजें में थम गया, ऐसा कुछ देखने के लिए हमें नहीं मिलता है। अगर हम आगे बात करें तो आखेटन जो संग्रह समुदाय था, आखेटन मतलब जो एक आ, मतलब शिकार करने वाला जो समुदाय था, आखेटन संग्रह समुदाय, वो भ्रमणशील प्रवृत्ति का निर्धारण मुख्यतः उनके पशुचारण आवश्यकताओं और चारगाह की आवश्यकताओं पर आधारित था। अब देखो, एक व्यक्ति को ऐसा नहीं था कि शौक लगा हुआ है कि भैया इधर से उधर घूमना है, इधर से उधर मस्त जाना है, एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करना है, ठीक है। ऐसा वाला था नहीं कि भैया कभी इधर चलेंगे, आज समर में इधर चलेंगे, विंटर में इधर चलेंगे, ऐसा कुछ था नहीं। एक समुदाय विकसित हुआ जिसको हम आखेटन संग्रह समुदाय कहते हैं। आखेटन मतलब क्या, जो शिकार कर रहे थे और जो संग्रहण का भी काम करते थे, कंदमूल का फल का इकट्ठा करने का काम करते थे। अब इनकी प्रवृत्ति ऐसी हुई ना कि शिकार करने के लिए अब जानवर उपलब्ध नहीं है। आपने डिस्कवरी पे कई बार देखा होगा कि एक क्षेत्र के अंदर में लिमिटेड जानवर वो उपलब्ध नहीं है, तो वो क्या करते थे, एक जगह से दूसरी जगह विस्थापित होते थे कि यहाँ वाले पे नहीं है भैया, इस वाले जंगल में होगा, इस वाले साइड में होगा, यहाँ पे जानवर रहते हैं, तो इस तरीके से वो विस्थापित होते थे। तो उनके इस प्रक्रिया के अंदर में ना एक जो उनका जो प्रवृत्ति बनी ना, उनका एक जो मेंटेलिटी बनी या फिर उनका जो हैबिट बना ना, वो एक भ्रमणकारी प्रवृत्ति के तौर पर उनका निर्धारण किया गया कि ये भ्रमणकारी समुदाय के तौर पर विकसित हुए कि एक जगह से दूसरी जगह ये ट्रेवल कर रहे हैं। और उनकी जो पशुचारण आवश्यकता थी वो चार गाहों के ऊपर आधारित थी कि किस तरीके से ये चीजें विकास हो रही है, इसके ऊपर में आधारित है पशुचारण अवस्था यहाँ पर हमें देखने के लिए मिलता है। पशुओं के लिए चारों की खोज करना, चारों की खोज में उन्हें घूमना पड़ता रहता था कि पशुओं की खोज के लिए कि किस तरह से चारों की आवश्यकता है, तो एक जगह से दूसरी जगह वो ट्रैवल करते थे। जहां पर्याप्त मात्रा में भोजन की आपूर्ति बनी रहती थी। भोजन से तात्पर्य है पशुओं के मांस से, जो जलवायु की अनियमितताओं को या प्रचंडताओं से प्रभावित प्रभावित नहीं होता था। ठीक है, यहाँ पे भोजन का मतलब यह ना कि जैसे पशु की जो भी आवश्यकता है, कि जो भी पशु का मांस है, ठीक है, वो जलवायु से डिपेंड, ऐसा ना हो कि भाई जलवायु आ रहा है ये आ रहा है, तो उसके कारण से भोजन की आपूर्ति बनी रहे। और यहाँ पे भोजन की आपूर्ति मतलब पशुओं की मांस से है। और कई बार होता था जलवायु परिवर्तन हुआ जिसके कारण से वहां पे भोजन नहीं है, तो एक जगह से दूसरी जगह उनको विस्थापित होता होते रहना पड़ता था। तो ये सारी चीजें यहाँ पे बात की जाती हैं। पशुओं के झुंड के आकार अत्यधिक बड़े नहीं होते थे, लिमिटेड मात्रा में आकार रखा जाता था। और पशुचारीन समाज अपने पशुओं के झुंड को सीमित मात्रा में रखते थे। इसका मेन रीजन क्या होता था कि जैसे जैसे उनका ठीक से पालन कर सके, ऐसा नहीं हो कि उनको बहुत बड़ी संख्या में रख ले और ठीक से उनका पालन पोषण ना कर सके, जिसके कारण से वो पशुओं का जो संख्या होती थी वो लिमिटेड मात्रा में ही लेके चलते थे। अनाज पैदा करने वाले अन्य जो पड़ोसी समुदाय थे वो सहजीवी संबंध स्थापित विकास कर रहे थे। अब यहाँ पे देखोगे ना तो यहाँ पे एक तरफ तो पैरेलल विकास हो रहा है, जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि सबसे पहले आया आरंभिक मानव, आरंभिक मानव शिकार संग्रहण पे अपना जीवन विस्थापित किया और उसके बाद वो धीरे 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 आगे विकास किया। आगे विकास करने की प्रक्रिया में वो क्या होते हैं कि यहाँ पे वो खाना बदोश के तौर पे स्थापित होते हैं, जहाँ पे एक जगह से दूसरी जगह वो भोजन के रूप में, भोजन की खोज में विकास करते हैं, ट्रेवल करते हैं।
उसके बाद में खानाबदोश का ही एक पार्ट निकल कर आ जाता है जिसको हम पशुपालक खानाबदोश कहते हैं, कि वो भी घूमते हैं पर पशुओं के साथ में घूमते हैं। अब इस पार्ट का जो था ना, ये पार्ट का विभाजन होता है, यहाँ पे दो पार्ट में बट गया। एक पार्ट आ गया आपका खानाबदोश का प्रॉपर और एक पार्ट रह जाता है आपके पशुपालक का, जहाँ पे वो पशु को पालते थे। ठीक है, अब इस तरीके से बट गया। अब जो पशुपालक वाला है उसमें से क्या हुआ कि कुछ पशुपालक तो खानाबदोश पशुपालक के तौर पे थे जो एक जगह से दूसरी जगह घूमते थे, कुछ एक जगह स्थिर होकर वहां पे अपना पशुओं को पालने लगे। इसमें से भी क्या हुआ कि बड़े-बड़े मवेशियों को पाला जाने लगा और वो मवेशियों की जो देखभाल करना, फिर वो कृषि की ओर यहाँ पे अग्रसर होने लगे। तो यहाँ से कृषि की ओर यहाँ से बढ़ता हुआ चला जाता है। सेम इस तरह से इसके अंदर में भी, इसी तरह से इस चैन के अंदर में भी होने हमें देखने के लिए मिल जाता है। तो एक लंबी प्रक्रिया जिसके बाद इस तरीके से हुआ। अब इसके अंदर में क्या हुआ ना, जैसे मान लो सबसे लास्ट वाला है जो कृषि कर रहा है, यहाँ पे ये वाला जो समुदाय है ना जो कृषि कर रहा है, यहाँ पे जो ये वाला समुदाय है कृषि कर रहा है। तो अब जो इधर पशुपालक वाला जो सर काम कर रहे हैं ना, जो पशु को ले जा रहे हैं, तो ये क्या होता था, इनसे सहचारी संबंध बनाता था, सहजीवी संबंध स्थापित करते थे। सहजीवी संबंध किस प्रकार का, कि भैया आपको पशुओं की जरूरत है, ये लो पशु मेरे से ले ले और मुझे कुछ खाने पीने के लिए दे दे। तो इस तरह का संबंध, व्यापारिक संबंध स्थापित किया जाता था, जिसके कारण से उनका जीवन जो हो ना वो विस्थापित वो चलता रहे, जीवन व्यापन का आधार उनका बना रहे, जिसके कारण से चीजें की जाती थी। आगे मैं बात करूँ तो इतिहासकार रोमिला थापर, इन, इन्होंने पशुचारण समाज को भ्रमणशील के तौर पे स्थापित किया कि जो पशुचारण समाज है वो भ्रमणशील थे, जबकि कुछ अन्य जो थे अर्ध स्थिर प्राकृतिक के माने गए और जो आवश्यकता पड़ने पे कृषि भी कर सकते थे, अल्प मात्रा में कर लेते थे, ये देखा गया। यहाँ पे समुदाय को जो रोमिला थापर है वो जो जो भी वहाँ पे मानव समुदाय था उसको यहाँ पे डिफाइन कर रही है कि कुछ समाज यहाँ पे पशुचारण समाज था, भ्रमणशील था, जो एक जगह से दूसरी जगह पशुओं के साथ में घूमता था। कुछ थे स्थिर थे, और स्थिर रहने वाले क्या थे, उनको आवश्यकता पड़ने पर वो कृषि भी कर सकते थे, अल्प मात्रा में कर सकते थे, ऐसा नहीं था कि वो कृषि नहीं जानते थे। और अधिकतर जो पशुचार्य जो था विनिमय प्रणाली पर विश्वास रखते थे, अपने पशुओं को एक जगह से दूसरी जगह स्थापित कर रहे हैं और जो कृषि करने वाले लोग हैं उनसे पशुओं को देकर कृषि के जो भी खाने पीने का सामान है, अनाज है, वो उनसे ले लिया करते थे। तो इस तरीके से उनका चीजें चलते हुए हमें देखने के लिए मिलता है। इसी के दौरान में अगर आप देखोगे तो कृषकों और अन्य संगठनों के संपर्क में आ जाते हैं, जो इसी के द्वारा ना जो कृषक होते हैं और अन्य संगठन होते हैं वो इनके संपर्क में आते हैं और किस तरीके से इनका विकास होता है वो विकास चयन हमें देखने के लिए मिलता है। क्योंकि देखो एक दूसरे पर डिपेंडेंसी कहीं ना कहीं इन दोनों की हमें देखने के लिए मिलती है। क्योंकि जो पशुपालक समुदाय था वो पशु को तो सिर्फ पाल रहा है, पर अनाज के लिए भोजन के हर बार तो आप मीट मछली को नहीं खा सकते ना, उनके मांस को तो नहीं खा सकते, उस तरीके से आप खाओगे तो वही खत्म हो जाएंगे। तो कहीं ना कहीं उनका कृषक समुदाय के ऊपर में डिपेंडेंसी होती थी और कृषक समुदाय का भी उनके ऊपर में डिपेंडेंसी हमें देखने के लिए मिल जाता है। अगर हम आगे बात करें तो भ्रमणशील जो पशुचारण समाज था वो स्थिर कृषि समाज के बीच में संबंध को स्थापित करते हैं और ये लाभदायक था दोनों के लिए। भ्रमणकारी मतलब जो घूमने वाला समुदाय और स्थिर कृषि समाज जो एक जगह रुककर कृषि कर रहा है, उन दोनों के जो संबंध थे लाभदायक एक दूसरे के लिए माने गए। ठीक है, पशुचारी समाज के अंदर में अनाज की मांग होती थी और पूर्ति के लिए कृषि समुदाय समुदाय उनकी पूरी करती थी। जो भ्रमणशील समुदाय था उनके अंदर में अनाज की डिमांड होती है कि भैया हमें अनाज चाहिए, तो उसकी डिमांड को कौन पूरा करता था? कृषि समाज पूरा करता था। सेम इसी तरीके से ना जो जानवरों का डिमांड होता था वो पशुचारी समाज उनकी पूरा करता था, जिससे वो अपना अधिकांश समय पशु झुंड को देखभाल में बिता सकते थे। अब इसका एक रीजन ये भी होता था कि वो कृषि समाज के ऊपर में डिपेंड की होते थे कि अगर मान लो खुद ही खेती बाड़ी करने लगे तो उनके पशुओं की देखभाल कैसे की जाएगी। तो इसके एक रीजन से वो क्या करते थे कि खेती बाड़ी वो खुद नहीं करते थे और दूसरे से करवाते थे। इसका मेन रीजन ये रहता था कि अगर खेती बाड़ी कोई दूसरा कर रहा है वो हमें अनाज दे देगा, हम उसको पशु दे देंगे बदले में, जिससे हम अपने जानवरों की देखभाल प्रॉपर टाइम से कर पाएंगे। इसके बदले में जो कृषक समुदाय था वो बहुत सारा प्रतिफल मिलता था, उसको बदले में चीजें दी जाती थी, बहुत सारी चीजें दी जाती थी। इसमें बदले में क्या दिया जाता था? मांस दिया जाता था, ऊन दिया जाता था, खाल दी जाती थी, और इन सब चीजों की कृषि समाज को पूर्ति की जाती थी। ये सारी चीजें पशुचारणीय समाज के तौर पे पशुचारणीय समाज से दिया जाता था कृषि समाज को। ठीक है, आगे मैं बात करूं तो पशुपालन की जो अवस्था थी, यहाँ पे कृषि कृषि का पूर्ण रूप से निर्भरता यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। यह अवस्था समय परक नहीं माना जाता है, इसमें ऐसा नहीं था कि डिपेंडेंसी पूरा एकदम टाइम के ऊपर में चल रहा है। इतिहासकार भट्टाचार्य की अगर आप बात करो तो उपमहाद्वीप के कुछ स्थलों में पाए जाने वाले जो नाद हैं, जहाँ पे जानवरों को चराया जाता है, रखा जाता है, भस्म टीले हैं, उसे साबित करता है कि पशुओं की संख्या काफी बड़ी हुआ करती थी। इसके लिए बारी बारी चारगाहों में प्रयोग किया जाता था और इस प्रकार की संस्कृति का परस्पर संबंध बना रहता था। इस तरह की चीजें हमें देखने के लिए मिल जाती है। इस लेसन के अंदर जो क्वेश्चन बनकर आता है ना कि किस तरह से भ्रमणकारी जो पशुचारणीय समाज था उसका विकास हुआ, प्रक्रिया किस प्रकार की रही। अब यहाँ पे भ्रमणकारी लिख कर आ जाए या घूमतू लिख के आ जाए या खानाबदोश लिख कर आ जाए, मतलब एक ही है। इसमें पूरा इजी है, ज्यादा कोई डिफिकल्ट नहीं है। आपको बस यहाँ पे एक्सप्लेन करना है कि किस तरीके से विकास हुआ, एक विकास का चयन का प्रक्रिया क्या है। अब ऐसा था नहीं ना कि मानव पैदा होते ही डायरेक्ट यहाँ पे खेती बाड़ी करने के लिए दो बैल और दो गाय लेके चल दिया कि चलो चरा कर आता हूँ और शाम को आकर दूध निकालता हूँ, ऐसा तो था नहीं। उसके लिए एक लंबा प्रक्रिया हुआ, किस तरीके से वो प्रक्रिया का विकास हुआ, ठीक है, कैसे कैसे मानव ने विकास किया उसके बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करते हैं। जैसे मानव का उद्भव हुआ, मानव के उद्भव के बाद में उन्होंने शिकार पे निर्भरता हुआ, उनका औजार उन्होंने बनाया, उसके बाद शिकार करना सीखा, संग्रहण करना सीखा, संग्रहण के साथ में धीरे धीरे विकास हुआ। किस तरह समय के साथ में वो परिवर्तित होता चला गया ना, परिवर्तन किस प्रकार से आया उसके बारे में हम यहाँ पे डिफाइन करते हैं कि किस तरह से यहाँ पे विकास हुआ, पशुचारणीय समाज का विकास किस प्रकार से हुआ, किस प्रकार से उनकी निर्भरता थी कृषि समाज के ऊपर में, इसके बारे में यहाँ पे हम डिफाइन करते हैं। तो इजी लेसन है, कोई ज़्यादा टफ नहीं है, आप इजीली कर सकते हो। एक ही क्वेश्चन बनकर आता है एग्जाम के अंदर में। तो यहाँ पे मैं वीडियो एंड करूँगा, बट रिक्वेस्ट यही रहेगा आप सभी व्यूवर से, अगर हमारा चैनल की जो भी वीडियोस हैं आपको वैल्यूबल लग रही हैं तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें और हमारे जो वीडियो के लिंक है अपने दोस्तों तक पहुँचाएँ। अभी आपका Ma History का एग्जाम दिसंबर में होने वाला है, दिसंबर 2023 में, तो उसके लिए वीडियोज़ अवेलेबल है हमारे चैनल पर। मैं लिस्ट आपको प्लेलिस्ट की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा। लास्ट फाइव ईयर की वीडियोस की जो लिंक है वो ज़रूर देखें, वीडियोस देखें। इसके लिए आपको चैनल का मेंबरशिप लेना पड़ेगा। अगर आप लास्ट फाइव ईयर क्वेश्चन पेपर की वीडियोस देखते हो तो आपके एक वीडियो से 90% जो सिलेबस है वो कवर हो जाएगा, क्योंकि वो वीडियो के अंदर जो पीछे मैंने जब बनाया था 2022 में, तो वीडियो इतनी ज़्यादा रिस्पॉन्स आई उसके ऊपर में कि मतलब बच्चों का जो एग्ज़ाम के नंबर थे वो उसको आपको कमेंट बॉक्स से पढ़ोगे ना तब आपको पता चल जाएगा कि वीडियो है कैसी, ठीक है। तो उसके लिए आप जरूर देखें, अच्छे नंबर लाना चाहते हो तो उसके लिए लास्ट फाइव ईयर की वीडियो जरूर देखें, वो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल रहने वाला है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पे मैं बोलूँगा कि जो भी स्टूडेंट हैं, अगर आपको Ma History का नोट्स चाहिए तो डायरेक्टली गूगल ब्लॉगर पे जा सकते हो, वहाँ से नोट्स मिल जाएगा। इस वीडियो का भी नोट्स आपको Ma History गूगल ब्लॉगर पे मिल जाएगा। आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर में लिंक है गूगल ब्लॉगर का The E Nub का, तो वहाँ से जाके ले सकते हो। तो यहाँ पे मैं वीडियो एंड करूँगा। Thank you so much watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.